और नामदान सबको लेना चाहिए राम क्रश्न से को बढ़ा उनहों तो गुरु कीन तीन लोग के वैधनिक गुरु आगे आधी मैंने भी तो गुरु बनाया है हमारे गुरु पोजिसरी छमादे महाराच आपका भी गुरु होना चाहिए और किसी का गुरु ही बिगड़ गया हो तो दूसरा गुरु बना लेना जनजट में मत पड़ना गाली गलोज मत देना उस गुरु को सस्त्रों में छूट दी गई है ज्यान हीनों गुरुत्याज्यो मिथ्यावादी बिढमवका सो बिस्रांती नाजानात पर शांती करोत कियो गुरू दूसरा बना दक्तत रही ने 24 गुरू बनाये थे भगवान राम के गुरू वसिष्ट थे और शद गुरू विश्वमित्र थे और ग्यान जिसके ग्यान से जिन्दगी पलट जाये आपकी जिन्दगी की बुराईयन निकल कर बाहर होने लग जाये मन में शांती आने लग जाये उस गुरू का प्रवचन सुनकर के सुक शांती आनंद को प्राप्त करते रहा जैसे उस नाती ने खिचडी का घी उठाकर पी लिया है ऐसे तुम भी तुमारे घर में बहुत दुख है सब के दुख को उठाकर तुम पी लेना जैसे सिव जी ने जहर पी लिया था जिनोंने अमरत पिया वो सब देव बने पर जिनोंने जहर पिया वो महा देव बने मैं आप से कहूंगा घर में जो सुक है वो तो सभी ले लेते हैं लेकिन घर का दुख और कश्ट वो तुम अपने उपर ले लेना तो तुम देव के देव महा देव हो बहुत महान हो परिवार की सांती के लिए कश्ट सहना भी तप है परिवार के संगठन को मजबूत करने के लिए तकलीप को सहना भी तपस्या है सत्संग समागम कराने के लिए कश्ट सहना अपमान सहना भी तब है आप सत्संग समागम करा रहें कितनी मेहनत आपको पड़ी है दिन राज जागना पड़ा भागना पड़ा सिटिंग करना पड़ा सबसे सहयोग लेना पड़ा हाँ जोड़ना पड़ा जिनसे कभी नमसकार नहीं किया था, उनको भी हाँ जोड़कर नमसकार, थमसकार, धमसकार सब करना पड़ा। ये क्या है, ये तप है, क्योंकि आज अगर ये चाठा जागीर वालों ने इतनी मेहनत न किया होता, तो सायद ये पंद्रह हज़ार सुरताओं को लाभ नहीं मिला होता। चाठा जागीर की धरती, धन्य हैं यहां के लोग, नरणारी, जिनके मन में ऐसी भावना उत्पन हुई है, कि गुर्देओं को बुला कर समागम कराऊ, गुर्देओं की कथा कराऊ, आशिवाँ, आपका जीवन मंगल में होगी, समाज में फैली हुई कुरूतियों को भी दूर कुरूँ, पुरानी परंपराएं जो बेर्थ हो चुकी हैं उनको ढोते मत रहो, अब उनको विदाई दे दो, जैसे आपने बैलों से खेती करना लगभग बंद कर दिया कि नहीं, ट्रेक्टर से खेती कर दिया, ऐसे ही आपको पुरे भारत देश में, अलग अलग परदेश में, अलग अलग परंपराएं हैं, अलग अलग कुरूतियां हैं, जिनकी पहले आऊ सकता रही होगी कभी, लेकिन आज उनकी जरूरत समाप्त हो चुकी हैं, जैसे हमारे मद्द्परदेश में, राजस्थान में, मृत्तु भोज की परंपरा बहुत जबर्दस चल रही हैं, किशी के घर में किशी की मृत्तु होती है, तीसरे दिन खाना पी न रखा जाता है, फिर दसमें दिन, फिर बारों हैं दिन, फिर तेरों हैं दिन, जो मर गया सो मर गया, और जो जिन्दा बचे हैं, उन पर इतना खर्चा लद गया, कि वो करजा में मर गया, क्यों ले एक बार बस खाना खो जाए काफी है वो भी जमीन बेंच बेंच करके मृत्तु भोज मत कीजिए क्योंकि मर गए सो मर गए बाचे बाचनहार और मृत्तु भोज में जरूरी नहीं कि पक्वान बने साधरण भोजन हो जाए वो भी ठीक है खास खास रिस्तेदार आजाए बस मामा आजाए नाना आजाए बुआ जी ओ फुआ जी ओ भुआ फुआ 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 भुई सभाजाए जीजा जी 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 दीदी जी बस से 10-50 लोग काफी है एसे मरत्यों के कारिक्रम में तो भोजन करना नहीं चाहिए हाँ साधी भी वह हमें ठीक और शाधी साधी साधी उसका नाम ही ये साधी क्या नाम है साधी साधी मतलब सब साधा काम होना था साधी बे शाधियों में लोग बिक जाते हैं अनर्गल खर्चा होता है करजे में डूब गए अब इमान में दिखाते हैं कि अरे उनसे ज़्यादा टापका मेरा हुआ इक क्या दिखाना है शादी में ज़्यादा एक सो एक लोग पहुँचो बस हो गया सादी और शादी में भी ये भी ध्यान रखो कभी किसी लड़के के साद में भाग कर सादी मत करो कभी किसी लड़की को भी भगा कर मत ले जाने जरूरत नहीं तुवारे माता पिता को बहुत दुख होगा अपमान होगा और माता पिता ने तुम को पाल पोस कर सिच्छा दे कर संस्कार दे कर गोद में खिला करके क्या इसलिए बढ़ा किया था कि जवान होने पर उनका सम्मान भी डुबा दो तुम ऐसा कभी मत करें समाजिक मर्यादा के उसार धोम धाम से प्रेम से सो दो सो लोगों के बीच में सादी कर लिए और इतना जरूर मैं कहूंगा सादी में सुख नहीं पाऊगा ये लल्चाते हो अभी तुम बहुत ज़्यादा तुम समझते हो इसमें रसगुला है अरे इसमें गोबर गुला निकलेगा हाँ सुख नहीं है लेकिन करना पड़ेगा क्योंकि मन कंट्रोल ऐसे होगा भी नहीं सब जानते हैं गुरु जी बहुत सुखी है लेकिन गुरु जी जैसा मन कंट्रोल करना भी कोई आसान बात नहीं और मेरा मन तो बच्पन से कंट्रोल है सुरू से ही हम कभी गाओं में घूमने नहीं जाते थे कुछ नहीं कभी कोई गंदा फंदा गीत गाया ही नहीं यादे नहीं किया कभी जिंदगें फिलम देखा ही नहीं कोई अच्छी बुरी कोई नहीं देखा कोई नसा फसा किया ही नहीं और किसी को दोस्त भी नहीं बनाया, ना कोई दोस्त दोस्त में, सब हमारे दोस्त कोई दोस्त में, और सबसे बड़ी विशेष्ता, कि जब मैं पढ़ता था इस्कूल में डिगरी कॉलेज में, सामने से अगर लड़कियां आ रही है, और मेरे को भी उदर जाना है तो मैं साइड गली में जाकर खड़ा हो जाता हूँ वो निकल जाती थी तब फिर आकर मैं इधर जाता था कभी उनसे आँख लड़ाना खीसे काड़ाना ये कुछ करता ही नहीं था मेरे साधी लोग कहते थे सब जो पढ़ते थे साथ में और टीचर भी कहते थे तुम पूरे मात्मा हो तुम ने का क्या अधूरे बनना चाहिए बोले पेंट शर्ट में ऐशी रहनी आपके मेने का मुझे संत बनना है लेकिन थोड़ा सिच्छा प्राप्त कर लू अब गुरु ढोर रहा होगा है अब कितने गुरु भी ऐसा है जो दो तीन सदूनी राके भी है उसके पाद दो तीन सदूनी रहती है में इसको गुरु नहीं बनातो क्या फाइदा उससे उससे तो अच्छा फिर गरिषती करो तो ही ठीक अब मेरे साथ कोई सदुनी उदुनी रहे ये सोबा देता है अरे बहुत खराब बार मैं तो सदुनी उदुनी रखता नहीं ना अश्रम में न यहां ना मेरे साथ कोई लेड़ेच चलेगी ना मेरी गाड़ी में बैठेगी मैं तो सादू बना अपनी मां को भी नहीं बिठाता हूँ मां से मैंने कह दिया कि तुम्हें बेठना तो मैं उतर जाओंगा आपको गाड़ी छोड़ के आजएगी अब मां हो इसलिए सम्मान जरूर है लेकिन मैं जानता तुम मेरी मां हो और दुनिया क्या जाने ये मां की साड़ी चमक नहीं किसकी चमक नहीं इसलिए माता जी मेरा सम्मान आप समझो तो माता जी कहती थी मैं दूसरी गाड़ी से आजाओंगी और तुम जाओ बोलती थी तुम बहुत महानसंत बनोगे इतना शावधान को सभी माताओं वहनों में सभी नारियों में नाराणी का दर्शन करना है हमको और सभी नर में नाराण का दर्शन करना है याद रखना भगवान किसी को नहीं मिलता है लेकिन लच्छमी का रूप अगर कोई है तो यही माता वहन है इनको नमन करना चाहिए धन्यवाद देना चाहिए तो यह मन रोकना बहुत बड़ी बात है आप खेर ग्रेश आश्रम में हैं अच्छी बात है लेकिन ग्रेश आश्रम में भी नियम रखो एक पत्नी ब्रत एक पती ब्रत रखो और ग्रेश आश्रम में भी मन को इतना तो कंट्रोल करूँ कि जिसके साथ साधिकिया उसको धोखा बतो कितने लोग जैसे अपने देस में होता ना राष्ट पती और उप राष्ट पती ऐसे भी कितने लोग है पति और उपपति और गणपति क्या लफड़ा बना रख़ा है पतनी और उपपतनी फिर ना जाने कितनी पतनी यह सम्मन को बंदर मत बनाओ जिस किसी बेक्ति की बेटी ने आपको पती की रूप में सुबकारा है उसको पूरा प्रेम देजिए उसको रोना ना पड़े कितनी इस्तियां इसलिए बहुत दुखी रहती है कि उनका पती उन से प्रेम नहीं रखता है और किसी अधर लेडी से प्रेम रखता है इसलिए उन इंदर इंदर घुटन भरी जिन्दगी जीकर मर जाते हैं ऐसा कभी मत करें और ये विशे भोगों में सुख भी नहीं है ये भी समझ लेना आपन तेज सम्हारों वापै तीनों लोग हांक देखापैं अभी जिसे हम हैं न तो हम लोग तो ब्रह्मचारी है मेरी उमर 54 साल होई पचपन चल रहा है और वास्तिविक 58 साल का और वो लिखा छोटा कम है लेकिन ये उमर कितनी ही हो पर आपन तेज सम्हारों वापै तीनों लोग हांक देखापैं आपके सरीर के अंदर जो बिर है रज है वो सरीर का राजा है अगर राजा ठीक से है तो चमकता रहेगा चमकता रहेगा तेज सीवी बनो ओज सीवी बनो यससी बनो तबस भी बनो आपका जीवन तेज मान हो सभी बेटियों के सभी बेटों के मुख मंडल पर तेज जहलकता हो सभी की बाणी में वो जिस्वीता हो बोलो तो आपके सब्दों में वजन होना चाहिए आपके हर कार्य में भजन होना चाहिए आपका जीवन सज्जन होना चाहिए अपने से बड़ों को पेर छूकर प्रणाम भी करोगा पेर छूकर मस्तक में लगाओ या मस्तक उनके पेरों में लगाओ पेर छूकर पेट में मत लगाओ आज कलके नियुयॉक पेर छूते हैं तो घुटना चूते हैं और घुटना चूकर पेट में अपने लगा लेते हैं तुमारे घुटना चूकर पेट में लगाते हैं पेर छोना है गोटना नहीं तो गोटना का कोई डाक्टर है कि गोटना पकड़ा पेर छो पेर अब गोटना इसलिए छो रहे हैं कि है पिता जी तुमारे गोटने मजबूत रहें ताकि मेरा पेट भरते रहो उनके गोटने छो रहे हैं अपनी बहन का भी सम्मान करना बहन लमबे समय तक महमान है ये बहन परमन रहने वाली नहीं है इसलिए अपनी बहनों को दुख मत देना रुलाना मत तकलीप न देना खुस रखना ये वीस साल तक महमान रहे गी और इसके बाद इसका घर और बर कहीं सिट होगा और वहाँ जा करके ये निमास करेगी इस बहन को बिदा करने के बाद भी ध्यान रखना और अपनी बहन को अपनी बेटी को भी शिखाना कि सस्राल में जा करके गम खाना सहन सीलता रखना जोस में मत रहना ये मत सोचना मैं छत्राणी की बेटी हो सब को छचुंदर बना दूँए अरे तु छत्राणी की बेटी है तो तेरी सासू क्या कोई वो कम छत्राणी है तो बहुत पुरानी छत्राणी है तो टक्कर हो जाएगी नफे नहीं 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 हमको किसी इससे मतलब नहीं है नम्रता सासू के दिल पर कबजा कर लेती है सरलता ससुर को जीत लेती है और सेवा का भाव पुरे सस्राल वालों को कंट्रोल में कर लेता है ऐसे भाव से रहा है हमारा धर्म हो सेवा सदासत संगियों में मिल हमें सेवक बना जाना हमारा धर्म हो सेवा हमारा कर्म हो सेवा